Hello everyone, welcome to Library Academy. इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं fifth law of library science, यानी Library Science का पांचवा सूत्र। ये लेक्चर नंबर 17 है और हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपका जो पीडीएफ है वो ऐप पे मिल जाएंगे। अगर ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Library Academy का लिंक है, आप उस पर क्लिक करके आप मोबाइल ऐप Library Academy का मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिए, या आप गूगल प्ले स्टोर में जाकर Library Academy ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। और आप स्टोर में जाने के बाद ऐप के अंदर स्टोर में जाइएगा, मैराथन बैच पे क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए इस फील्ड में स्टूडेंट काफ़ी कम है, उसी के अकॉर्डिंग हम लोगों ने ऐसा फ़ी रखा है जिसमें आपका पे ज़्यादा मतलब पॉकेट पे ज़्यादा बोझ ना पड़े और हम लोग काम कर सकें। तो बेसिकली दोनों का समन्वय बैठाने का कोशिश किया गया है, तो आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, आपके लिए बेनिफिट होगा। देखिए के वी एस का सिलेबस पूरे कराए जाएंगे, आप उसके अंदर डी वी एस और जम्मू कश्मीर या राजस्थान या बिहार या कोई अन्य लाइब्रेरियन का एग्जाम है, सभी उसी के अंदर सिलेबस आते हैं। तो आप अगर के वी एस का सिलेबस आप कंप्लीट कर लेते हैं तो लगभग सभी एग्जाम का प्रिपरेशन आपका हो जाता है। उसके बाद आप किसी भी एग्जाम में जाते हैं तो आप अच्छा करेंगे। तो आप तैयारी शुरू कर सकते हैं। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या गूगल प्ले स्टोर में जाकर Library Academy सर्च कीजिएगा, Library Academy ज्वाइन कर लीजिएगा यानी लॉगिन कर लीजिएगा। उसके बाद स्टोर में जाकर मैराथन में ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए इस लेक्चर में हम लोग डिस्कशन करते हैं fifth law of library science. तो फिफ्थ ऑफ Library Science का स्टेटमेंट है the library is a growing organism, और हिंदी में कहा जाता है पुस्तकालय एक वर्धनशील संस्था या तंत्र है। तो देखिए अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो, तो ठीक है, the library is a growing organism, लेकिन अगर हिंदी मीडियम के आप स्टूडेंट हैं तो पुस्तकालय एक वर्धनशील संस्था है। आप लाइब्रेरी के पिछले एग्जाम अगर दिए होंगे राजस्थान या अन्य एग्जाम, तो वहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था the fifth law of library science is the library is a growing dash. Dash की जगह पे कुछ नहीं लिखा गया, आपको ऑप्शन दिया गया था ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनाइजेशन, इंस्टीट्यूशन या नन ऑफ these. तो अगर आप हिंदी मीडियम का स्टूडेंट है और आप एक पढ़ के जाते हैं पुस्तकालय एक वर्धनशील संस्था है, तो आप संस्था का इंग्लिश ट्रांसलेट करेंगे इंस्टीट्यूट, और इंस्टीट्यूट आप क्लिक कर देंगे और आपका आंसर गलत होगा। देखिए संस्था का यहाँ पे हमने ऑर्गेनाइ ऑर्गेनिज्म का हमने हिंदी संस्था तो लिखा है, क्योंकि रंगनाथन जी ने जो बुक लिखा है five law of library science, उसमें उन्होंने हिंदी में बुक नहीं लिखा है, वो इंग्लिश में लिखा है। तो इंग्लिश में उन्होंने the library is a growing organism, लेकिन हिंदी ट्रांसलेशन के बुक ने क्या किया, वर्धनशील संस्था के रूप में इसे ट्रांसलेट किया गया। लेकिन आप जानिए ऑर्गेनिज्म उन्होंने यूज किया था इसलिए क्योंकि देखिए ऑर्गेनिज्म का मतलब है जीव, तो लाइब्रेरी को एक, एक तरह का फिलॉसफी है उनका रंगनाथन जी का, तो वो एक तरह का जीव की तरह देखते हैं। जीव की तरह जैसे कि एक जीव है, यानी कि मान लीजिए एक मनुष्य ही है, तो उसकी बालावस्था होती है और उसका एक समय के बाद वो किशोर अवस्था हो जाता है, तो यानी कि एक चाइल्डहुड होती है, एक एडल्ट जब वो होता है अवस्था में वो एक एज होती है। उसी तरह एक लाइब्रेरी में भी एक बालावस्था होती है, यानी कि एक वो चाइल्ड लाइब्रेरी होती है, फिर यंग बनता है, यानी उसमें ग्रोथ हो जाती है। तो इस तरीक़ा से उन्होंने कंसेप्ट दिया था फिलोसफी के तौर पे। तो उसी तरह इसीलिए वो कहते हैं कि लाइब्रेरी में एक तरह से जीव की तरह ग्रोथ होता है, जीव की तरह जैसे एक जीव में एक डेड सेल होता है उसको एक रिमूव करता है न्यू सेल, उसी तरह एक पुस्तकालय में भी एक बुक जिसकी डिमांड नहीं है, ऐसे बुक जो कभी यूज में नहीं आ रही है, वो एक डेड सेल की तरह है, उसको हम हटा देंगे और नई पुस्तक उसके जगह पे लाएंगे। तो वो एक तरह से इसे फिलोसफिकली देखें तो उसको एक जीव की तरह देख रहे हैं लाइब्रेरी को, इसीलिए उन्होंने ग्रोइंग ऑर्गेनिज्म लिखा, ना कि ग्रोइंग इंस्टीट्यूट या ऑर्गेनाइजेशन लिखा। तो इस बात को आप समझिएगा। तो the fifth law state that the library is a growing organism organism. It is the accepted idea that a library along with the service is a growing organism. यानी पांचवें सूत्र में कहा गया है कि पुस्तकालय एक बढ़ता हुआ संस्था या तंत्र है। यह एक स्वीकृत विचार है कि पुस्तकालय अपनी सेवाओं के साथ एक बढ़ता हुआ तंत्र है, यानी अपनी सेवाओं अपने सेवाओं में इंक्रीमेंट करता है, अपनी जो सेवा है वो उसमें बढ़ोतरी करता है, इसलिए वो चाइल्ड से एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। देखिए उसके बाद सबसे पहले इसमें देखते हैं डेवलपमेंट विकास, डेवलपमेंट के बारे में। देखिए पुस्तकालय के विकास पर जोर देता है, जो fifth law of library science है ये विकास पे जोर देता है। यानी कि पहले आप देखेंगे इसमें आगे जाके एक कंसेप्ट आता है चाइल्ड ग्रोथ और एडल्ट ग्रोथ। तो यानी कि एक चाइल्ड ग्रोथ होता है, शुरू में एक बच्चा होता है यानी चाइल्ड, उसमें फिर वो उसमें एडल्ट ग्रोथ होती है, यानी कि वो एडल्ट अवस्था में आता है, यानी युवा अवस्था में आता है। उसी तरह एक लाइब्रेरी भी है, तो इसलिए ये पुस्तकालय के विकास पे जोर देता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए which law of library science to emphasize the library development, यानी कौन सा Library Science का कौन सा सूत्र लाइब पुस्तकालय के विकास पे जोर देता है, तो fifth of fifth law of library science is a correct answer. तो आपका फर्स्ट नंबर पॉइंट से आपका एक क्वेश्चन यहाँ पे बनता है। दूसरा, प्रबंधन, नियोजन, संगठन नियंत्रण करना, यानी मैनेजमेंट, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजेशन कंट्रोल, ये ये सभी fifth law of library science से रिलेशन है, इसका रिलेटेड है ये। तो देखिए इसका क्या मतलब है कि इसलिए पुस्तकालय के अधिकारियों को पुस्तकालय के निर्माण की योजना इस तरह बनानी चाहिए ताकि पुस्तक संग्रह का आकार, पाठकों की संख्या, कर्मचारियों की सदस्यों में आवश्यक वृद्धि के साथ तालमेल बनाए रखना आसान हो सके। मान लीजिए प्रबंधन है, नियोजन है, एक नियंत्रण संगठन अगर नहीं होता है, एक संगठन नियंत्रण नहीं करना आता है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को एक संगठित रूप से नियंत्रण नहीं किया जाता है, तो दिक्कत क्या आएगी, हो सके कि आपके पास ज़्यादा पाठक पहुंच जाए, आपके पास बुक ही ना हो। हो सकता है आपके पास बहुत ज़्यादा बुक हो जाए और कर्मचारी ही ना हो, पाठक भी हो। तो तीनों को तालमेल बना के हमें काम करना होगा, यानी मैनेजमेंट करना होगा, उसको अच्छा से प्लानिंग करना होगा, मैनेजमेंट करना होगा, प्लानिंग करना होगा, ऑर्गेनाइजेशन कंट्रोल करना होगा। तो ये तीनों जो शब्द है ये five law of library science से ये संबंधित है, यानी लाइब्रेरी प्लानिंग, लाइब्रेरी मैनेजमेंट और ऑर्गेनाइजेशन कंट्रोल, ये तीनों Library Science के fifth law of library science से रिलेट करते हैं। यानी therefore the library authority should plan to construct of the library in a such as a way that is easy to keep pace pace with the necessary increase in the size of books collection, the number of readers and the staff members. I think आपको समझ में आ गया होगा point, second point. Third point पे देखते हैं। थर्ड पॉइंट कहता है पुस्तकालय की तुलना जीव से की गई है। ये रंगनाथन जी ने जो पुस्तकालय है उसका तुलना इन्होंने जीव से किया है। जीव से करने का मैंने आपको तात्पर्य बताया भी था कि वो एक मानते हैं कि लाइब्रेरी एक जीव की तरह उसमें बढ़ोतरी होती है। तो जीव एक वर्धनशील प्राणी है, यानी कि उसमें इंक्रीमेंट होता है, यानी ग्रोइंग एनिमल है एक तरह से कह सकते हैं। The library has been the compare to a organism, organism is a growing animal. Fourth point है, पुस्तकालय विज्ञान में तीन तत्व बनाए बताए गए हैं। इसी को हम लोग पुस्तकालय सेवा का त्रिमूर्ति कहा जाता है, यानी त्रिमूर्ति अवधारणा की भी मैंने ये पहले भी डिस्कशन किया है इस पॉइंट को। Three element are mention in a library science which is called the trinity of the library service. और ट्रिनिटी ऑफ library science में से कौन कौन आते हैं? पुस्तक, पाठक और कर्मचारी, यानी बुक्स, रीडर और स्टाफ या एम्प्लॉय। देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया है, पुस्तकालय विज्ञान में तीन तत्व बताए गए हैं जिसे पुस्तकालय सेवा के त्रिमूर्ति कहे जाते हैं। तो उसमें आपसे पूछा गया है त्रिमूर्ति में क्वेश्चन कुछ ऐसे पूछा गया था कि पुस्तकालय विज्ञान के पुस्तकालय सेवा के त्रिमूर्ति किसे कहा जाता है, और ऑप्शन ए में आपको था पुस्तक, रीडर, एम्प्लॉय, तो करेक्ट हो जाएगा। बी में ऐसे था पुस्तक, कंप्यूटर, रीडर। सी में था बुक यानी पुस्तक, बुक, स्टाफ और आपको टेक्नोलॉजी, कुछ इस तरह से ऑप्शन दिए हुए थे, या मैनेजमेंट कह सकते हैं। तो फोर्थ में जैसे बुक, रीडर, मैनेजमेंट, तो इस तरीके से दिया हुआ है। तो आपको करेक्ट चीज़ यही होगा आंसर कि पुस्तक, रीडर और स्टाफ हो, उसे त्रिमूर्ति, पुस्तकालय सेवा के त्रिमूर्ति कहा जाता है। त्रिमूर्ति इसलिए कहा जाता है क्योंकि आपको याद होगा जब मैं first law of library science का फर्स्ट लॉ पढ़ा रहा था, उसी समय I think discuss किया था कि नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में जब रंगनाथन जी लौट के आए लंदन से, तो लंदन से आने के बाद उन्होंने ये उनके माइंड में तीन चीज़ें घूम रही थी, पुस्तक, रीडर और स्टाफ। और इसी उसी समय उन्होंने पुस्तकालय सेवा के त्रिमूर्ति यानी ट्रिनिटी अवधारणा यानी त्रिमूर्ति अवधारणा दिया था। उसी के इसी तीनों के रेस्पेक्ट में उन्होंने five law of library science nineteen twenty eight में फाइनल किया, मतलब लिख दिया। और उन्होंने मीनाक्षी कॉलेज अन्नामलाई में उन्होंने पब्लिश, मतलब पब्लिश नहीं किया था, वहाँ पे उन्होंने एक सम्मेलन में उन्होंने इस बात को रखा था। और बाद में 1931 में मद्रास लाइब्रेरी एसोसिएशन ने five law of library science का फर्स्ट एडिशन यानी इसको पब्लिश किया था। तो उन्होंने बुक, रीडर और स्टाफ को मेन पॉइंट में रखा था। और आपको पता है कि सेकेंड लॉ में आपको रीडर जो होता है उस पर केंद्रित होता है, थर्ड लॉ में पुस्तक पे केंद्रित होता है, फोर्थ लॉ में फिर रीडर पे केंद्रित होता है, फिफ्थ लॉ में हम लोग आज पढ़ ही रहे हैं लाइब्रेरी is growing organism, first law पे बुक पे केंद्रित होता है, यानी पुस्तक उपयोग के लिए है, यानी books use for all, books are for use. तो इस तरीक़ा से आ, हमने प्रीवियस लेक्चर में सभी एक एक करके सभी फाइव लॉ को पढ़ा है। तो I think आपको अब चीज़ें याद हो गई होगी बहुत हद तक। तो एक तरह का ये अलग सर्विस है जो मतलब कि Library Science के जो ग्रोथ किया जाता है तो उसमें ये तीनों अपना पार्टिसिपेशन देते हैं। देखिए स्टाफ बिना, स्टाफ अगर लाइब्रेरी में नहीं होता है तो वो पाठक को पुस्तक से, पुस्तक को पाठक को उचित समय पे मिलान नहीं करा पाएगा, यानी स्टाफ ही नहीं रहेगा तो मिलान कौन कराएगा। तो इसीलिए किसी भी लाइब्रेरी में एम्प्लॉय या स्टाफ का बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान होता है। जो जो भी रीडर आ रहे हैं उनको सही समय पे सही पुस्तक से मिलान कराना, तो इस वजह से सभी पुस्तक को रीडर मिल पाते हैं और सभी रीडर को पुस्तक मिल पाता है। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट है जो रंगनाथन जी को, according to the Ranganathan the growth of organism can be two kinds, यानी कि रंगनाथन के अनुसार एक संस्था यानी कि एक लाइब्रेरी की बात करें कि वृद्धि दो प्रकार हो सकती है, एक चाइल्ड ग्रोथ, दूसरा एडल्ट ग्रोथ। तो चाइल्ड ग्रोथ में ये बात करते हैं फिजिकली डेवलपमेंट, यानी कोई बच्चा है, छोटा है वन ईयर का, तो उसमें फिजिकली ग्रोथ पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है कि उसको अच्छा से खिलाना, खाना देना, सही से उसको पानी देना, सही से उसका देख रेख करना, ताकि वो फिजिकली थोड़ा सा डेवलप हो जाए, तो उसे बाल विकास या शारीरिक विकास कहते हैं। बाल विकास में जैसे पुस्तकालय के सेंस में बात करें तो इसके भवन निर्माण करेंगे हम, पुस्तक में वृद्धि करेंगे, कर्मचारियों में वृद्धि करेंगे। In a childhood development building building of buildings, increase of books and increase of employee, ये मेन रखा जाता है फोकस में कि किसी भी चाइल्डहुड ग्रोथ किसी लिए पुस्तकालय को हम तब कहेंगे जब उसकी बिल्डिंग बन रही है, उसमें पुस्तकालय पुस्तक खरीदे के आ रहे हैं और एम्प्लॉय हम हायर कर रहे हैं, तो उस समय तक लाइब्रेरी में चाइल्डहुड ग्रोथ है। लेकिन जब एडल्ट ग्रोथ की बात करते हैं यानी मेंटल डेवलपमेंट पे हम काम करते हैं, जब कोई बच्चा युवावस्था में चला जाता है तो उसको हम मेंटल या चाहते हैं कि वो थोड़ा सा होशियार हो जाए, थोड़ा सी चीज़ें समझने लग जाए और चीज़ों को एनालिसिस करना करने लग जाए, वो क्रिटिकल जो थिंकिंग है वो डेवलप हो जाए। तो उसी तरह एक पुस्तकालय में भी हम चाहेंगे कि उसकी गुणवत्ता में सुधार हो, उसके संसाधन के जो गुणवत्ता है उसमें सुधार हो। तो यानी वयस्क विकास या मानसिक विकास या बुद्धिमत्ता विकास को हिंदी में, हिंदी मीडियम के बच्चे हैं उनमें ऐसा लिखा जाता है। वयस्क विकास पुस्तकालय के गुणवत्तापूर्ण संसाधनों संसाधनों पर जोर देता है, यानी emphasize equality resource in adult development library, sorry equality नहीं क्वालिटी, ध्यान रखिएगा, emphasize quality resource in adult development library. अब देखिए क्या हो सकता है किसी लाइब्रेरी में एडल्ट डेवलपमेंट का क्या मतलब हुआ या एडल्ट ग्रोथ का मतलब क्या हुआ। देखिए उसके फैसिलिटी में इंक्रीमेंट करना, हमने तो पहले उसके चाइल्ड ग्रोथ कर दिया है लाइब्रेरी का, यानी कि उसमें हमने बिल्डिंग बना दी, भवन बना दिए और उसमें हमने पुस्तक खरीद के ला के रख दिया और हमने एम्प्लॉय भी रख दिया। तो अब क्या करेंगे, उसमें फैसिलिटी का इंक्रीमेंट करेंगे, यानी कि उसमें एसी नहीं है तो एसी लगवा देंगे, पंखा नहीं है पंखा लगा देंगे। तो पंखा लगाना, एसी लगाना एक तरह से डेवलपमेंट में ही आता है, वो मतलब कि चाइल्ड ग्रोथ में ही आता है। लेकिन फैसिलिटी और तरीका से जो फैसिलिटी है कि हम तुरंत उसमें टेक्नोलॉजी का एडिशन कर दें जिसकी वजह से वो तुरंत एक्सेस किया जा सके। रिसोर्सेज का हम इंक्रीमेंट कर देंगे, कार्यशाला, वर्कशॉप, सेमिनार का आयोजन करेंगे, माने कि हम क्वालिटी को बढ़ा रहे हैं अपने लाइब्रेरी में, ताकि सेमिनार वगैरह कर रहे हैं ताकि रीडर अट्रैक्ट हो और लाइब्रेरी में आए। स्टाफ ओरिएंटेशन प्रोग्राम चलाएंगे, यानी स्टाफ को हम ट्रेनिंग देंगे ताकि वो थोड़ा स्किल्ड हो जाए। वेडिंग ऑफ बुक, देखिए वेडिंग ऑफ बुक क्या होता है कि जो बुक किसी काम में नहीं होता है, नहीं यूज में आता है और बहुत दिनों से मान लीजिए कोई पुस्तक है और उसका अभी five law of library science का फिफ्थ एडिशन है और one edition, two edition, three edition, four edition के बाद फिफ्थ एडिशन मान लीजिए आया और वन टू एडिशन को कोई पढ़ ही नहीं रहा है, कोई मांग ही नहीं रहा आपसे। हो सकता है फर्स्ट एडिशन को कोई मांग भी ले, सेकंड थर्ड फोर्थ को कोई मांग ही नहीं रहा है। हम उस केस में हम लाइब्रेरी में भीड़ बढ़ा के क्या करेंगे, तो हम उसको आउट कर देंगे बुक को, उसे वेडिंग वेडिंग ऑफ बुक कहते हैं, वेडिंग आउट कहते हैं। इस इस पॉइंट का आप ध्यान से रखिएगा। तो ये भी एक तरह का लाइब्रेरी के क्वालिटी में इम्प्रूवमेंट का मतलब उसकी गुणवत्ता जो है वो बढ़ा रहे हैं हम कि लाइब्रेरी में वो पुस्तक ज़्यादा रखें या पुस्तक उस पर हम फोकस ज़्यादा कर रहे हैं जो मतलब कि यूजर के लिए, रीडर के लिए ज़्यादा हेल्पफुल है और रीडर जो है, यूजर है, वो आपको ज़्यादा डिमांड कर रहा है। बहुत ऐसी पुस्तकें हैं जिसमें पहले एडिशन में काफ़ी एरर थी मान लीजिए, तो सेकंड एडिशन आई और सेकंड एडिशन आई और फर्स्ट एडिशन भी आपके लाइब्रेरी में है और फर्स्ट एडिशन सबको पता है कि इसमें एरर है, तो उस फर्स्ट एडिशन को कौन पढ़ेगा, कोई नहीं पढ़ना चाहेगा। तो जब उसको पढ़ना ही नहीं कोई चाहेगा और वो किसी काम का भी नहीं है तो हम उसे लाइब्रेरी से हटा देंगे, उसी को वेडिंग आउट या वेडिंग ऑफ बुक कहते हैं। I think आपको ये पॉइंट समझ में आ गई होगी। उसके बाद सी डी रोम, देखिए सी डी रोम जो है five law of library science से रिलेटेड है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि C D ROM is related to which law of library science, तो C D ROM is related to the fifth law of library science. तो सी डी रोम मतलब कि जो भी हमारे पास डेटा है, अगर मान लीजिए कोई बुक है, हम उसको डिजिटली कन्वर्ट कर सकते हैं, उसको साउंड में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी ऑडियो बुक के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं, या उसे एज ए हम स्क्रीन पे दिखा सकते हैं कि हम यहाँ पे कुछ टच स्क्रीन लगा दें और पुस्तक को डिजिटल फॉर्म में कर दें और उसको ऐसे ऐसे मतलब कि उस पर टच स्क्रीन से करें तो उसको पेज सेकंड थर्ड पेज ऐसे आ जाए जैसे मोबाइल में आता है। तो उस तरह से हम इसको टेक्नोलॉजी का यूज कर सकते हैं। सी डी रोम में हम डाटा को स्टोर करके यानी डिजिटाइज फॉर्म में बुक को रख के या डॉक्यूमेंट को रख के हम यूज कर सकते हैं। तो इसी के लिए ये fifth law of library science में आता है। क्यों? क्योंकि ये लाइब्रेरी के गुणवत्ता को सुधार कर रहा है, यानी कि इसके मेंटल डेवलपमेंट कर रहा है। एक तरह से मेंटल डेवलपमेंट मतलब कि एक व्यक्ति के रूप में होता है, उसी तरह पुस्तकालय में गुणवत्ता सुधार यानी कि क्वालिटी रिसोर्सेज को इंक्रीज कर रहा है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। चलिए तो उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट में देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में ये भी है कि देखिए क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट पॉइंट में क्या है, क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कहता है, राष्ट्रीय पुस्तकालय किस विकास से संबंधित है। अब आपके देश में नेशनल लाइब्रेरी है। अब नेशनल लाइब्रेरी कहाँ है, कलकत्ता, कोलकाता में है। अब कोलकाता का जो नेशनल लाइब्रेरी है वो किस विकास से संबंधित है। और विकास आपका क्या है, चाइल्ड ग्रोथ, दूसरा एडल्ट ग्रोथ, चाइल्ड ग्रोथ यानी फिजिकली डेवलपमेंट बाल विकास या शारीरिक विकास, सेकंड है वयस्क विकास यानी मानसिक विकास या बुद्धिमत्ता, ए एंड बी दोनों या कोई नहीं। तो आपको बताना है इसमें कि कौन सा करेक्ट आंसर है। यह क्वेश्चन पूछा हुआ है, कई बार पूछा हुआ है, हालांकि यूजीसी ने इसे एक बार पूछा है, लेकिन और बाकी एग्जामों में ये रिपीटेशन में हुआ है। देखिएगा आप क्या सोचेंगे, देखिए मैं आपका सोचने का ढंग बता रहा हूँ, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो। पहले आप मानते हैं कि मान लीजिए नेशनल लाइब्रेरी है। अब नेशनल लाइब्रेरी है तो कोई क्या कहेगा, कोई कहेगा कि इसमें तो बहुत सारी बिल्डिंगें सरकार ने बनवा ली होगी, डिजिटल फॉर्म में भी डॉक्यूमेंट है, आप सोचोगे पूरा बुक रखा हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से आप सोच के आप हो सकता है एडल्ट ग्रोथ पे चले जाएं, लेकिन नहीं, ये बिल्कुल आंसर गलत है। आपका जो आंसर ए है वो करेक्ट आंसर है। चाइल्ड ग्रोथ यानी फिजिकल डेवलपमेंट, बाल विकास जो है, राष्ट्रीय पुस्तकालय किस विकास से संबंधित है, तो चाइल्ड ग्रोथ से, बाल विकास से। ये क्यों है, देखिए नेशनल लाइब्रेरी, देखिए रंगनाथन जी के जो अगर पॉइंट व्यू से बात की जाए तो रंगनाथन जी का five law of library science पढ़ते हैं तो उसमें उन्होंने ये चीज़ मेंशन किया है कि हमें एडल्ट ग्रोथ पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए किसी भी लाइब्रेरी में। अगर हम उसके गुणवत्ता को बढ़ाएंगे, अगर हमने लाइब्रेरी में गुणवत्ता को बढ़ाया तो गुणवत्ता में बढ़ाने का कारण हमारे पास यूजर आएंगे, यानी कि रीडर आएंगे। जैसे रीडर आएंगे डिमांड करेंगे तो हम मजबूर हो जाएंगे बुक को बढ़ाने पे, मजबूर हो जाएंगे स्टाफ को बढ़ाने में। और हमने बुक और स्टाफ दोनों बढ़ा दिया और क्वालिटी भी हमने इंक्रीज कर दिया तो हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिट होगा, ठीक है, मतलब लाइब्रेरी अच्छे से वो काम करेगी। तो इसीलिए वो एडल्ट ग्रोथ पे ज़्यादा ध्यान देते हैं। लेकिन हमारा जो राष्ट्रीय पुस्तकालय जो है वो अभी भी चाइल्ड ग्रोथ में है। वो इसलिए चाइल्ड ग्रोथ में इसको रखा जाता है, इसका मेन कारण है कि देखिए इस पे दिन पर दिन बुक बढ़ती जा रही है, दिन पर दिन हमारे देश में कितने बुक पब्लिकेशन हो रही है, कितने नए नए जो रिसर्च डॉक्यूमेंट पहुंच रही है उनके पास, तो वो चीज़ें बढ़ती जा रही है। तो इनको आज भी नई नई बिल्डिंगें की ज़रूरत पड़ रही है, तो ये नया भवन निर्माण कर रहे हैं और नया भवन निर्माण करना चाइल्ड ग्रोथ में आता है। अब देखिए देश में इतने बुक पब्लिश हो रही हैं और बहुत सारे अच्छे अच्छे पुस्तक पब्लिश हो रही हैं। आप देख सकते हैं कि पूरे दुनिया में कितने कितने लिटरेचर अपने सबसे मतलब अच्छे लेवल पे है। तो नई नई लिटरेचर और नए नए साइंस टेक्नोलॉजी के बुक आने की वजह से इनको हमेशा बुक खरीदना पड़ रहा है। तो ये अभी जो बुक खरीदना और बुक खरीदना और भवन का निर्माण, ये दोनों चाइल्ड ग्रोथ में आते हैं। इसीलिए अब तीसरा है, देखिए इनमें ग्रोथ आ रही है और आपका जो कलकत्ता नेशनल लाइब्रेरी है, हालांकि पूरे अब नेशनल जो भी हमारे देश में लाइब्रेरी हैं उसमें सबसे ज़्यादा अगर कहीं पे विजिटर आते हैं वो तो दिल्ली में आते हैं, आपका दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी में। लेकिन कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी जो है, यानी कि नेशनल लाइब्रेरी कलकत्ता जो है, उसमें भी काफ़ी विजिटर आते हैं। तो इतने ज़्यादा विजिटर आ रहे हैं, लोग एज ए टूरिस्ट के तौर पर जाते हैं, अपना कुछ समय व्यतीत करते हैं। आप देखेंगे यूट्यूब पर बहुत लोगों ने वीडियो भी बना रखा होगा। तो इसके लिए उनको स्टाफ ज़्यादा हायर करना पड़ रहा है। तो ज़्यादा स्टाफ हायर करना, अब देखिए तीनों चीज़ें, देखिए भवन का निर्माण करना, अभी मैंने आपको बताया था यहाँ पे चाइल्ड ग्रोथ में देखिएगा कि भवन का निर्माण करना, पुस्तकों की वृद्धि करना यानी खरीदना उसको, कर्मचारियों में वृद्धि करना, ये सब चाइल्ड डेवलपमेंट में आता है, यानी कि चाइल्ड ग्रोथ में आता है। और तो ये तीनों यहीं पर हो रहा है, इसीलिए ये चाइल्ड ग्रोथ में आता है, एडल्ट ग्रोथ में नहीं आता है। अब देखिएगा कुछ बातें ऐसी है कि एडल्ट ग्रोथ में हमने कहा था कि हम उसके गुणवत्तापूर्ण संसाधनों पर जोर देंगे, ये बिल्कुल सही है। देखिए हम नेशनल लाइब्रेरी में गुणवत्तापूर्वक जो है संसाधनों में हम वृद्धि किए हैं और हम गुणवत्ता पूर्णतः मतलब कि जो आपका क्वालिटी रिसोर्स हम प्रोवाइड कर रहे हैं उनको, लेकिन ये जो तीनों काम है ये मैक्सिमम हो रही है वहाँ पे।
तो इसीलिए ये चाइल्ड ग्रोथ में आता है। देखिए समझ में आया तो अच्छी बात है, हमको लग रहा है कि आपको समझ में आ गया होगा। और आप चाइल्ड ग्रोथ ही ऑप्शन आएगा तो आप टिक कीजिएगा, क्योंकि यूजीसी का आंसर भी यही है। और आप अगर एक तरह से पूरा मतलब आप five life five law of library science का पुस्तक पढ़ेंगे तो आप अंत में निष्कर्ष पे यही पहुंचेंगे कि राष्ट्रीय पुस्तकालय जो विकास से संबंधित है वो चाइल्ड विकास यानी चाइल्ड ग्रोथ से संबंधित है, यानी बाल विकास से संबंधित है। मैंने आपको समझाया है कैसे कैसे ये क्यों ऐसा है, इसलिए मैंने आपको ये चीज़ें समझाया है। देखिए आगे मैंने कुछ नोट्स भी लिख दिया है ताकि आपको ये चीज़ समझ में जाए। राष्ट्रीय पुस्तकालय जो बाल विकास में ही क्यों है, ये मैंने आपको पॉइंट मेंशन किया है। Why the national library child development. देखिए पुस्तक में वृद्धि, बिल्कुल मैंने अभी आपको बताया। भवन का निर्माण, बिल्कुल अभी मैंने आपको बताया कि बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन या बुक इंक्रीजमेंट। तीसरा, पाठकों की संख्या में वृद्धि, बिल्कुल देखिए पाठकों के संख्या में वृद्धि हो रही है, रीडर का इंक्रीमेंट मतलब increase in number of readers. Fourth है कर्मचारियों की संख्या में वृद्धि। देखिए जैसे अगर हमारे पास पुस्तक में वृद्धि होगा, बिल्डिंग में वृद्धि होगा और रीडर्स में वृद्धि होगा, तो हमें ये ज़रूरी है कि हम एम्प्लॉय यानी स्टाफ में भी वृद्धि करें, नहीं तो मैनेज हम नहीं कर पाएंगे, गुड मैनेजमेंट नहीं कर पाएंगे। नवीन तकनीकों का प्रयोग कर रहे हैं, बिल्कुल बार कोड से यूज हम कर रहे हैं लाइब्रेरी में। नेशनल लाइब्रेरी ऑफ जो कलकत्ता है उसमें बार कोड का इस्तेमाल किया जा रहा है और यूज ऑफ न्यू टेक्नोलॉजी, ये सभी चाइल्ड ग्रोथ में आते हैं। इसीलिए जो आपका राष्ट्रीय नेशनल पुस्तकालय है यानी कि नेशनल पुस्तकालय यानी राष्ट्रीय पुस्तकालय इंडिया का जो है कलकत्ता में है, वो चाइल्ड ग्रोथ के अंतर्गत आता है। I think आपको इतना डिटेल समझने में काफ़ी हेल्पफुल होगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है books for all library science के किस सूत्र से संबंधित है। देखिए ये क्वेश्चन है बुक्स फॉर ऑल। अब आप थोड़ा सा हो सकता है कि अगर आपने ये क्वेश्चन से रूबरू नहीं हुए होंगे, यानी कि आपके कभी आपके गो थ्रू इसके से नहीं हुए होंगे तो एग्जाम हॉल में कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन ये यूजीसी नेट के क्वेश्चन है ये। अब देखिए यूजीसी नेट का क्वेश्चन है और इसको समझाने का मतलब कि मकसद मेरा ये है कि आपको एग्जाम हॉल में बैठते हैं तो पूरा कंसंट्रेट रहिए और क्वेश्चन को पढ़िएगा तो आपको ये चीज़ें पता चलेगी कि आप देख के घबराना नहीं है। हो सकता है बुक्स फॉर ऑल, और आपने तो फाइव लॉ जो पढ़े हैं, फर्स्ट लॉ क्या कहता है, बुक उपयोग के लिए है, यानी बुक्स यूज फॉर ऑल। अब बुक्स यूज फॉर ऑल है, ना कि बुक्स फॉर ऑल है। फर्स्ट लॉ, फर्स्ट लॉ का ध्यान रखिए। बुक्स देखिए, books are for use, first law कहता है। सेकंड लॉ कहता है every readers his her book. Third law कहता है every books its reader. Fourth law कहता है save the time of reader. Fifth law कहता है library is a growing organism. मैंने यहाँ पांचों लॉ लिख दिया आपको रिवीजन के लिए।
यानी कि हिंदी में बात करें पुस्तकें उपयोगार्थ है, यानी पुस्तक के उपयोग के लिए है। और मैंने सेकंड लॉ का हिंदी नहीं लिखा है, लेकिन हिंदी में बोल देता हूँ, every reader his her book, यानी सभी प्रत्येक पाठक को उसकी पुस्तक मिले। थर्ड है प्रत्येक पुस्तक को उसकी पाठक मिले। फोर्थ है पाठक का समय का बचत हो, यानी पाठक पाठक का समय बचाएं। और फाइव है यानी फिफ्थ है पुस्तकालय एक वर्धनशील संस्था है। तो देखिए अगर आप कहते हैं बुक्स फॉर ऑल, यानी बुक्स फॉर ऑल ये स्टेटमेंट है, बस यही पूछा गया है books for all is related to which law of library science, ये यूजीसी नेट का क्वेश्चन है। तो देखिए अगर आप फर्स्ट लॉ में आते हैं और इसके अंदर आप थोड़ा सा एनालिसिस करते हैं क्या हम इसे फर्स्ट लॉ में रख सकते हैं, तो आप देखिए बुक्स फॉर ऑल, यहाँ पे बुक्स पे फोकस किया जा रहा है, ऑल पे फोकस किया जा रहा है। ऑल का मतलब क्या है, रीडर। अब बुक्स का मतलब पुस्तक, यानी पुस्तक सभी के लिए हो, यानी कि यहाँ पुस्तक किसको मिल रही है, सभी को। लेकिन यहाँ पे क्या दे रहा है, बुक्स आर फॉर यूज, यहाँ पे बुक्स की उपयोगिता पे ध्यान दिया गया है, यानी बुक्स जो है सभी के लिए यूजफुल है, यानी उपयोगार्थ है, यानी उपयोग के लिए है, ना कि सभी के लिए है, ऐसे नहीं कहा गया है। लेकिन आप सेकेंड लॉ में देखिएगा every reader his her book, यानी कि प्रत्येक रीडर को पुस्तक मिले, यानी कि बुक्स आर फॉर ऑल. यहाँ पे थोड़ा सा सेटिस्फाई चीज़ें हो रही है, अब थोड़ा ध्यान से देखिएगा, every reader his her book, यानी प्रत्येक पाठक को पुस्तक मिले, यानी कि सभी पाठक बुक को प्राप्त करें, यानी बुक्स फॉर ऑल। तो ये चीज़ें सेकेंड लॉ से आती है, यानी सेकेंड लॉ इसका करेक्ट आंसर होगा। थर्ड लॉ से देखिएगा एवरी बुक्स इज रीडर, यानी प्रत्येक पुस्त-, प्रत्येक पुस्तक को पाठक मिले। यहाँ पे प्रत्येक पुस्तक को पाठक मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे बुक्स फॉर ऑल यानी कि सभी के लिए पुस्तक मिल रहा है। इस स्टेटमेंट को थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा, सभी के लिए पुस्तक, बुक्स फॉर ऑल का मतलब हुआ कि बुक्स जो है सभी के लिए है, यानी सभी रीडर के लिए है, और सभी रीडर के लिए सेकेंड लॉ में है। रीडर पे कौन फोकस कर रहा है, second law, every reader his her book, यानी कि प्रत्येक पाठक को पुस्तक मिले। और स्टेटमेंट में क्या कह रहा है क्वेश्चन में, बुक्स फॉर ऑल, यानी कि सभी को पुस्तक मिले, यानी कि ऑल सभी रीडर को के लिए बुक। और जो थर्ड लॉ है वो एवरी बुक्स इट्स रीडर। तो सेकंड थर्ड लॉ में थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो सकते थे, लेकिन आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा तो आपको आइडिया लग जाएगा कि सेकंड लॉ से ये रिलेटेड है। अब मैंने आपको बता दिया तो ये अच्छी तरीके से आपको पता चल गया होगा। फोर्थ लॉ से होगा ही नहीं क्योंकि इस टाइम के बचत की बात कर रहे हैं, फोर्थ लॉ होगा नहीं, फिफ्थ लॉ जिसमें ये लाइब्रेरी जो ग्रोइंग ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे हैं। तो आई थिंक आपको समझ में आएगा। मैं थोड़ा सा एक बार और थोड़ा सा बताना चाहूँगा। देखिए बुक्स फॉर ऑल यानी बुक्स फॉर ऑल, आप स्टेटमेंट देखिए, बुक्स सभी के लिए, तो सभी के लिए मतलब क्या हुआ कि सभी रीडर को पुस्तक मिले, और सभी रीडर को पुस्तक कौन दे रहा है, सेकंड लॉ दे रहा है कि every reader his her book, यानी सभी पाठक को, सभी रीडर को, यूजर को पुस्तक मिले। तो जो सेकंड जो लॉ है यानी every reader his her book, ये करेक्ट आंसर होगा, इसका सेकंड आंसर ही करेक्ट था।
तो ये था five law of library science. I think आपको चीज़ें समझ में आई होगी। थोड़ा सा मैं आपको एक बार अगर ओवरव्यू करना चाहूँ तो क्या आपको important exam point of view से जब आप रिवीजन कर रहे हो तो क्या करेंगे, फिफ्थ लॉ देखेंगे, लाइब्रेरी is a growing organism, इसका फिफ्थ स्टेटमेंट याद कर लिए। उसके बाद आप सीधे आते हैं कि ये एम्फेसाइज और डेवलपमेंट पे जो रिलेशन होता है वो फिफ्थ लॉ से होता है। मैनेजमेंट प्लानिंग ऑर्गेनाइजेशन कंट्रोल जो होता है fifth law of library science से रिलेटेड है। उसके बाद ऑर्गेनिज्म पर फोकस करता है, ये ग्रोइंग एनिमल है। और ये त्रियक ने जो है त्रिमूर्ति अवधारणा यानी ट्रिनिटी, वो अपने आप में एक अलग चीज़ ही है। और उसके बाद चाइल्ड ग्रोथ और एडल्ट ग्रोथ जो होता है fifth law of library science से रिलेटेड है। और आपसे पूछा जाता है चाइल्ड ग्रोथ और एडल्ट ग्रोथ इन लाइब्रेरी पुस्तकालय में यानी कि बालावस्था और वयस्क अवस्था किस लॉ ऑफ library science से रिलेटेड है, यानी which law of library science related to related to child growth and adult growth, तो fifth law of library science is the correct answer. तो आपको ये दो पॉइंट याद रखना होगा। उसके बाद आपको ध्यान रखना होगा कि एडल्ट ग्रोथ में क्या क्या हम करते हैं। बेसिकली एडल्ट एडल्ट ग्रोथ में यानी कि जो वयस्क विकास, पुस्तकालय का वयस्क विकास की बात की जा रही है। एडल्ट ग्रोथ का मतलब होता है मतलब कि पुस्तकालय में, तो उससे कि, किस चीज़ से ये संबंधित है, फैसिलिटी से, रिसोर्सेज से, मतलब हम उसके क्वालिटी में इंक्रीमेंट कर रहे हैं basically. C D ROM, wedding of books and staff oriented programme जो भी है ये सब हम कंडक्ट करा रहे हैं। उसके बाद हमने देखा था कि राष्ट्रीय पुस्तकालय का विकास किससे संबंधित है, तो ये चाइल्ड ग्रोथ से है। और हमने देखा था क्यों चाइल्ड ग्रोथ से है, आखिर ऐसा हमने क्यों कहा चाइल्ड ग्रोथ से है, ये चीज़ों को हमने समझा। उसके बाद हमने देखा बुक्स फॉर ऑल, ये यूजीसी नेट का क्वेश्चन था और अच्छा क्वेश्चन था, तो हमने डिस्कस किया। इसके ऊपर देखिए हमने एक टेस्ट सीरीज बनाया है, ठीक है, आप उस टेस्ट सीरीज को दीजिएगा, वो इस अगला दिन ये अपडेट हो जाएगा टेस्ट सीरीज, ये लेक्चर देखने के बाद आपको। और आप उस टेस्ट सीरीज का देखिएगा, देखिएगा कितना मार्क्स आ रहे हैं, घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपको लगता है कि आपको कोई डाउट है तो आप फिर से वीडियो देखिएगा, फिर से पीडीएफ पढ़िएगा, आपको सभी चीज़ें याद हो जाएगी। और आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये five law of library science का सीरीज कैसा लगा। और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहिए Library Academy. अपने फ्रेंड और सर्कल में शेयर कर दीजिएगा ताकि और लोग ज्वाइन कर सके और लोग बेनिफिट उठा उठा सके। और आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है Library Academy App का, आप वहाँ पे क्लिक करके ऐप डाउनलोड करके आप ज्वाइन कर लीजिएगा स्टोर में जाके marathon batch. Thank you for watching.